Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So Canada visa को लेके, पीपीआर को लेके अच्छी न्यूज़ आई है, प्रोसेसिंग टाइम को लेके भी कुछ अच्छी न्यूज़ है जो मैं शेयर करूंगा, एंड तक देखिएगा। और सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे लेटेस्ट विजिटर वीज़ा की पीपीआर से। सो, सारे जो पीपीआर हैं वो फास्ट अभी नहीं हुए, लेकिन येस प्रैक्टिकली बात करें तो अभी जो फाइल्स लग रही हैं उनके रिज़ल्ट फास्ट हुए हैं, जिसमें ये आप एक रीसेंट पीपीआर देख सकते हैं। इनके बायोमेट्रिक पिछली एप्लीकेशन में हो चुके थे और हैरानी की बात है कि ये ओल्ड पोर्टल में, ये किसी नए पोर्टल में फ़ाइल नहीं लगी, ओल्ड ही पोर्टल में फ़ाइल लगी थी। 18 नवंबर को फाइल सबमिशन हुई थी क्योंकि बायोमेट्रिक होने नहीं थे, और उसके बाद चार पाँच दिन के अंदर अंदर 23 नवंबर को पीपीआर भी आ गई। तो मतलब विजिटर वीज़ा की प्रोसेसिंग भी अब हाई कमीशन की तरफ से फास्ट हो रही है। साथ में स्टूडेंट की भी अगर बात करते हैं तो वहाँ भी जो पीपीआर है उसकी स्पीड ठीक ठाक चल रही है। तो मतलब कहने का मतलब है ये आप स्टूडेंट की भी पीपीआर देख सकते हैं, पंद्रह बीस दिन इसको भी लगे थे। ये सभी पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। जो पुराने दोस्त होंगे जिन्होंने पहले की फ़ाइल लगाई है, मेरी एडवाइस है आप अपना ट्रैवल प्लान अपडेट कर लें जो विजिटर वीज़ा वाले हैं, क्योंकि रिज़ल्ट फास्ट किए हैं। आगे चल के हम ऑनलाइन प्रोसेसिंग टाइम भी देखेंगे कि इंडिया से प्रोसेसिंग टाइम क्या शो हो रहा है। आपको ध्यान होगा पिछली वीडियो में मैंने शेयर किया था कि ऑनलाइन प्रोसेसिंग टाइम 200 के आसपास जो था वो चला गया था, लेकिन अभी क्या है कि बाकी कंट्रीज़ की तरह तरह जैसे पाकिस्तान में कम था तो इंडिया का जो प्रोसेसिंग टाइम है वो एकदम से नीचे आया। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सारे पुराने एप्लीकेंट की रिज़ल्ट आ जाएंगे, क्योंकि ये प्रोसेसिंग टाइम 80% एप्लीकेशन जो पास्ट में प्रोसेस हुई है उसको डिफाइन करता है। तो रिज़ल्ट आ रहे हैं, चाहे नेगेटिव आ रहे हैं चाहे पॉजिटिव आ रहे हैं, तो विजिटर वीज़ा के इंडिया से रिज़ल्ट भी फास्ट हुए हैं। तो यहाँ पे हम ऑनलाइन प्रोसेसिंग टाइम चेक करेंगे इंडिया का ऑनलाइन क्या शो कर रहा है, उसके बाद नियर बाय जो हमारे कंट्रीज़ होगी हम उसमें भी जाएंगे। तो यहाँ पे क्योंकि हमने आप ऑनलाइन खुद भी देख सकते हैं, सो आउटसाइड कनाडा हमने सेलेक्ट करना, उसके बाद इंडिया ढूंढेंगे, इंडिया को सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे आगे प्रोसेसिंग टाइम जो है वो शो हो जाएगा, जो कि नवंबर में ही अपडेट हुआ अभी कुछ दिन पहले ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टी डेज़, इतना कम ऑनलाइन होने की एटलीस्ट उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी कम आएगा, लेकिन उन्होंने अपना बैकलॉग जो है वो लगता है कि क्रिसमस से पहले पहले क्लियर करने का सोच लिया है। तो सभी अपने जिन्होंने भी फाइल लगाई हुई है अपने पोर्टल वगैरह चेक करते रहें, उसमें देख ले कोई अपडेटेड डॉक्यूमेंट तो नहीं मांगा, क्योंकि अगर आपका प्लान निकल चुका हो तो रिफ्यूज़ल के चांसेस बढ़ सकते हैं कि अब आपको ट्रैवल की नीड नहीं है। तो आप ट्रैवल प्लान जो है वो अपडेट ज़रूर कर लें। अब बारी आती है नियर बाय कंट्रीज़ की। हम नियर बाय कंट्रीज़ में मेनली तीन को देख सकते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सभी का प्रोसेसिंग टाइम कम हुआ होगा, क्योंकि हर कंट्री वाइज वो प्रोसेसिंग स्टार्ट करते हैं, डिपेंड करता है लोकल स्टाफ वो दोबारा से काम पे लगाते हैं कि नहीं लगाते। अब आपको ध्यान होगा कि हमने पहले पाकिस्तान का भी शेयर किया था, फिर नेपाल का भी देखते हैं और बांग्लादेश का भी देखते हैं, क्योंकि ये नियर बाय कंट्रीज़ है। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि सभी की प्रोसेसिंग टाइम नीचे आ जाएगा, क्योंकि कई बार होता है ना कि शायद सिस्टम का एरर है, हर कंट्री का डाउन आ गया। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं पाकिस्तान का ऑलमोस्ट सेम ही है जैसा कि हमने पहले भी देखा था।
कि ऑलमोस्ट थर्टी डेज़ के आसपास, और ये रियलिटी है एटलीस्ट जो नई एप्लीकेशंस लग रही हैं उस पर ये इम्प्लीमेंट तो हो रहा है, पुरानी पे क्योंकि पेंडेंसी राइज हो जाती है हो सकता है कि ना हो। अब ये बांग्लादेश से आप देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन डेज़, और एक लास्ट में हम देखेंगे नेपाल का, तो क्योंकि नेपाल का भी आपको पता है कि इंडिया की तरह ही प्रोसेसिंग टाइम 200 डेज़ के प्लस ही चल रहा था पहले। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि राइट now Nepal का प्रोसेसिंग टाइम क्या है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी भी ये प्रोसेसिंग टाइम 200 प्लस ही चल रहा है। तो मतलब ऐसा नहीं है कि सिस्टम का कोई एरर है, एक्चुअल में प्रोसेसिंग पे काम उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। तो आप अपना लॉगिन चेक कर लें और अपना ट्रैवल प्लान अगर एक्सपायर हो चुका तो उसको अपडेट कर लें, और वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें।